सर्दी का मौसम है, सेहत बनाने के लिए भी बहुत सारे हमारे युवक और युवतियों ने पूछा है कि किस तरह से सेहत बने और आजकल जिम एक फ़ैशन भी बन गया है और सेहत बनाने का जुनून भी अच्छी बात है। तो आप सबके लिए मेरा कहना है, सर्दी में पतंजलि का च्यवनप्राश एक सस्ता, सुंदर, संपूर्ण टॉनिक, क्योंकि उसके अंदर वो सारी औषधियाँ हैं। च्यवनप्राश को इवन आप चटनी की तरह भी खा सकते हैं। च्यवनप्राश को रोटी में लगा करके जैसे जेम लगाते हैं वैसे रोल करके भी खा सकते हैं। च्यवनप्राश को दूध से भी खा सकते हैं, च्यवनप्राश को कैसे भी खा सकते हैं। प्रयास करिए कि दो चम्मच च्यवनप्राश 24 घंटे में आपके उदर में चला जाए। ये बहुत ही लाभकारी है। और जैसे आपको ज़्यादा सर्दी लगती है, ज़्यादा ठंड लगती है, ज़्यादा कमजोरी फील होती है, तो थोड़ी सी मात्रा में शिलाजीत उसको दूध में डाल करके थोड़ी थोड़ी मात्रा में ले लीजिए। दो चीज़ें, जो थोड़े दुबले हैं, कमज़ोर हैं, वो लोग एक चम्मच अश्वगंधा का पाउडर सुबह और शाम को, इतना ही आपको सेवन करना है। बाकी जो रूटीन में दैनंदिन जिस आहार का आप सेवन करते हैं उस आहार का आप सेवन करिए, सेहत आपकी अच्छी हो जाएगी और सब तरह से आपको इससे ताकत मिलेगी।